सल्मान खान पर तूटा दुखों का पहाड काला हीरन मामले में आया भाहकारी फैसला साल 1998 में काले हीरन के शिकार को लेकर 5 अप्रेल को जूदपूर कोट में फैसला आने वाला था सभी लोगों की निगाहे सल्मान पर आने वाले फैसले पर टीकी थी बलेवुड के भाई जान सल्मान खान अपने दरिया दिली की वज़ए से भी जाने जाते हैं और यही वज़ए है कि उनके फैन सुन के लिए दूआ कर रहे थे आपको बता दे 5 अप्रेल को सल्मान अपना फैसला सुनने के लिए जूदपूर पहुँच चुके थे मिली जानकारी के के मताब की सल्मान को दोशिक करार दे दिया गया है सल्मान समेत सैप हली खान तबू और भी एक्टर से इस मामले में लिप थे लेकिन सल्मान को छोड़ कर बाकी सभी को कोट ने भरी कर दिया गया है बाकी जितने भी आरपी थे सभी को संदेग का लाब मिला आपको बता दे अभी उनको कितने साल की सजा होगी इस पर फैसला आना बाकी है और सीजेम कोड पर बहस चल रही है तीन साल से कम सजा मिलने पर सल्मान खान को बेल भी मिल सकती है सरकारी वकील सल्मान को छे साल की सजा की मांग कर रहे है आपको बता दे सल्मान को वाइल लाइफ एक के तहट दूशी ठहराया गया है काला हीरन भारत में खास कर राजस्थान में पाई जाते हैं और बहुत ही कम मात्रा में मौजूद है सरकार उनका संग्रक्षन कर रही है और इसलिए उसकी हत्या करने की वज़े से सल्मान को दूशी ठहराया गया है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो सबसक्राइब करना ना भूले